Hello everyone, I am Deepanshu Jain, paramedical Vigyan में दोस्तों आप सबको स्वागत करता हूं। आज हम पढ़ने वाले हैं Female Reproductive System के अंदर vagina को, कि vagina क्या होता है, उसकी anatomy physiology क्या होती है, vagina का क्या काम होता है, वो सब चीज़ें हम डिटेल में देखेंगे। साथ साथ हम कवर करेंगे hymen को कि hymen क्या होता है, hymen कितने टाइप्स के होते हैं, वो सब चीज़ें हम डिटेल में आज के लेक्चर में समझने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और वीडियो को अभी से लाइक कर देना। तो स्टार्ट करते हैं। एक बार रिमाइंड करा दूँ आपको Female Reproductive System में मैं कि हम पढ़ चुके हैं कि Female Reproductive System को ना हमने दो पार्ट्स में बांट लिया था, प्राइमरी सेक्स ऑर्गन में और हमारे सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन में। आपके सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन में जो एक्सटर्नल genitalia था उसको हमने डिटेल में अच्छे से कवर कर लिया। आज हम पढ़ेंगे internal genitalia के अंदर vagina को। तो देखो internal genitalia जो होता है ना, वो आपके इसके अंदर कुछ स्ट्रक्चर्स आते हैं, जैसे कि आपका vagina, cervix, uterus, fallopian tube, ये सारे आपके स्ट्रक्चर्स कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? पेल्विक कैविटी के अंदर प्रेजेंट होते हैं। कहाँ के अंदर, किसके अंदर आएंगे? आपके पेल्विक कैविटी के अंदर आते हैं। ये सारे जो ऑर्गन्स हैं, ये सारी जो चीज़ें होती हैं, स्ट्रक्चर्स होते हैं, ये किस में हेल्प करते हैं? रिप्रोडक्शन में, जनन करवाने में, आपके मेंस्ट्रुएशन साइकिल को बनाने में, पीरियड्स होते हैं वुमेन को हर महीने, उसमें काम आएगा। साथ साथ आपका हार्मोन्स के प्रोडक्शन में भी हेल्प करते हैं। तो ये सारा काम होता है आपके इन सब ऑर्गन्स का, इन सारे स्ट्रक्चर्स का। तो आपका internal genitalia में आज हम स्पेसिफिकली फोकस करने वाले हैं vagina के ऊपर, ठीक। तो देखो vagina क्या होता है, vagina अच्छे से समझते हैं। Vagina क्या है, एक मस्कुलर ट्यूब है। ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा होगा आपकी, छोटी सी मस्कुलर ट्यूब होती है, मसल से बनी होती है। That extends from the vaginal opening. कहाँ से स्टार्ट होगी? वजाइनल ओपनिंग से। जो आपका एक्सटर्नल genitalia होता है उसमें वजाइनल ओपनिंग मैंने आपको दिखाया था, उधर से आपके स्टार्ट होती है और एंड कहाँ पे होगी? आपके सर्विक्स तक। आपका uterus ये वाला पार्ट होता है, uterus का ये जो है ना, इसको हम सर्विक्स बोलते हैं, ठीक है। तो आपके सर्विक्स तक, इधर तक आपके क्या होती है, जो आपकी vagina होता है, इस एरिया को क्या बोलते हैं? Vagina बोलते हैं, ठीक। आपका जो वजाइनल ओपनिंग होती है उसको हम क्या बोलते हैं? इंट्रोइटस भी कहते हैं। इसकी लेंथ होती है एंटीरियर वॉल की 7 सेंटीमीटर, मतलब कि जो एंटीरियर मतलब आगे की साइड से देखोगे तो 7 सेंटीमीटर लंबी होगी, और जो पीछे की साइड से अगर आप देखोगे इसकी लेंथ नापोगे तो थोड़ी ज़्यादा लेंथ ही होती है, ये 2 सेंटीमीटर ज़्यादा होगी, लगभग 9 सेंटीमीटर इसकी पोस्टीरियर वॉल की लेंथ होती है, ठीक। थोड़ा ऐसे टेढ़े साइड पे होता है ये। डायमीटर इसका कितना होता है? लगभग 2.5 सेंटीमीटर इसका डायमीटर होता है आपका। लेकिन जब जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जाते जाते हैं तो इसकी जो आपकी विड्थ होती है वो थोड़ी बढ़ती चली जाती है, ठीक। Located between the urinary bladder and rectum. तो आगे की साइड पे अगर आप देखोगे, एंटीरियरली अगर आप देखोगे तो आपको मिलेगा इसके यूरिनरी ब्लैडर, और पीछे की साइड पे इसके रेक्टम जाता है, ठीक है, रेक्टम होता है पीछे की साइड पे। Vaginal orifice, vaginal orifice is partially covered by hymen. तो वेजाइनल का जो ऑरिफिस होता है, जो कि ओपनिंग होती है, वो आपका कवर होता है किससे? Hymen से, जिसको हम बाद में देखेंगे अभी इसी लेक्चर में, ठीक। तो आपका जो hymen है वो उसको वजाइनल की ओपनिंग को कवर करके रखता है, ठीक।
तो आप देखो layers of vagina, जो vagina होता है उसकी आपकी मेजर तीन लेयर्स होती हैं, ठीक है, म्यूकोसा, मस्कुलरिस और एडवेंटिशिया, ठीक। तो देखो सबसे पहले आप ये देख सकते हो स्ट्रक्चर में, तो इसको हमने थोड़ा जूम करके देख रखा है इसमें। तो ये देखो सबसे अंदर वाली लेयर जो है वो क्या है, म्यूकोसा है। फिर मिडल लेयर आती है आपकी मस्कुलरिस, और सबसे लास्ट वाली लेयर कौन सी होती है, एडवेंटिशिया, ठीक। तो म्यूकोसा क्या है, हमारी इनर मोस्ट लेयर होती है, किससे बनी होती है, स्ट्रेटिफाइड स्क्वैमस एपिथेलियम से बनी होती है। इसमें क्या होते हैं, रूगी होते हैं। रूगी क्या होते हैं, फोल्ड्स होते हैं जो कि इसको एक्सपेंड करवाते हैं, ठीक है। एक्सपेंड करवाएंगे जब भी बेबी डिलीवरी होती है, ठीक है, चाइल्ड बर्थ होता है उस टाइम पे vagina एक्सपेंड होगा, या फिर जब सेक्सुअल इंटरकोर्स होगा उस टाइम पे भी vagina क्या होता है, एक्सपेंड हो जाता है, ठीक। मस्कुलरिस लेयर, मस्कुलरिस जो है हमारी मिडल लेयर होती है, ये किससे बनी होती है, स्मूथ मसल्स से बनी होती है, ठीक है। सेकंड लेयर होती है स्मूथ मसल से बनी होगी, जो कि क्या करवाएगी, इसको कॉन्ट्रैक्शन और स्ट्रेच कराने में हेल्प करती है। एडवेंटिशिया हमारी जो होती है सबसे आउटर मोस्ट लेयर होती है, ये किससे बनी होती है, फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू से, जो कि कनेक्ट करती है vagina को बाकी के ऑर्गन से, जो कि सराउंडिंग ऑर्गन्स हैं, uterus हो गया, इन सबसे कनेक्ट करके रखेगी, ओके। तो ये आपका काम होता है तीनों लेयर्स का। इसके बाद आप देखो vaginal flora. Vaginal flora मतलब आपका ये देखो जो vagina है इसके अंदर अब क्या आ गया है, कुछ बैक्टीरियाज आ गए हैं, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आ गए हैं, ठीक है। तो ये क्या है, vaginal flora है। तो vaginal flora क्या होता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो कि vagina के अंदर नेचुरली पाए जाते हैं, नॉर्मली पाए जाते हैं, बिल्कुल नॉर्मल है ये, ठीक है। कौन से बैक्टीरिया, जैसे कि आपका लैक्टोबैसिलाई, ये आपके vagina में नॉर्मली मिलता है। तो ये क्या करते हैं, एक इन्वायरमेंट क्रिएट कर लेते हैं वेजाइनल हेल्थ के लिए, जो कि जरूरी होता है। एक ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट कर लेंगे जिससे क्या होगा, ये खुद तो वहाँ पे रहेंगे लेकिन बाकी ऑर्गेनिज्म को वहाँ पे ग्रो नहीं होने देते, वहाँ पे कोई भी इन्फेक्शन नहीं होने देते ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। तो ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, जो बैक्टीरिया उधर प्रेजेंट है, वो vagina के लिए अच्छे हैं, ठीक। तो जो कौन सा माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होता है इसमें, लैक्टोबैसिलाई प्रेजेंट होता है। लैक्टोबैसिलाई क्या करेगा, लैक्टिक एसिड को प्रोड्यूस करेगा, जो कि क्या करता है, वेजाइनल पीएच को मेंटेन करके रखता है। वेजाइनल पीएच कितनी होती है, एसिडिक होती है, ठीक है। कितनी होती है, 3.8 से 4.5 vagina की पीएच होती है, ठीक। This acidic environment prevent the overgrowth of harmful bacteria and pathogen. तो ये जो एसिडिक एनवायरनमेंट है ये क्या करेगा, बाकी बैक्टीरिया को, कोई पैथोजन हो गया, कोई डिसीज कॉजिंग एजेंट हो गया, उसको ग्रो नहीं करने देगा, ठीक है। अब इसके बाद देखो वेजाइनल फॉर्निक्स, ठीक है। वेजाइनल फॉर्निक्स देखो इस साइड पे आपको दिख रहा होगा, सर्विक्स के बिल्कुल साइड में, ठीक है। तो आपके टोटल कितने होते हैं, आपके फोर फॉर्निसेस होते हैं, ये चार फॉर्निसेस होते हैं, इनको हम पढ़ेंगे। तो फॉर्निसेस समझ लो सबसे पहले होता क्या है। फॉर्निक्स क्या होते हैं, एक सिंगल बोलोगे तो फॉर्निक्स बोलोगे, अगर प्लूरल बोलोगे, एक से ज़्यादा बोलोगे, कवर करोगे तो फॉर्निसेस बोलते हैं, ठीक है। तो फॉर्निसेस क्या होते हैं, रिसेसेस होते हैं या फिर स्पेस होते हैं, जो कि कहाँ पे बनते हैं, between the vaginal wall and the cervix of the uterus. तो आपकी जो vagina की जो वॉल होती है उसके बीच में और जो आपका uterus का जो सर्विक्स है, उन दोनों के बीच में क्या होते हैं, आपके ये फॉर्निस पाए जाते हैं।
ठीक, ये आपका फॉर्निसेस होता है। फॉर्निसेस जो होते हैं आपके बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं गायनेकोलॉजिकल एग्जामिनेशन में। ठीक, चार होते हैं फॉर्निसेस आपके, एंटीरियर, पोस्टीरियर और दो लेटरल, लेफ्ट और राइट में। तो आपको दिख रहे होंगे, ये एक ये वाला, एक ये वाला, दो तो आपको दिख रहे हैं इसमें इमेज में, दो आपके आगे एक और एक पीछे होता है। ठीक है, तो जो एंटीरियर फॉर्निसेस होता है ये आपका कहाँ पे प्रेजेंट होता है, आपका सर्विक्स के फ्रंट में प्रेजेंट होगा, यूरिनरी ब्लैडर के पास पाया जाता है ये। पोस्टीरियर फॉर्निक्स जो होता है वो आपके सर्विक्स के पीछे की साइड पे प्रेजेंट होता है, नियर द रेक्टम, आपके रेक्टम के पास पाया जाएगा ये। और सबसे डीपेस्ट फॉर्निसेस होता है ये, ठीक है, सबसे डीप वाला यही होता है पोस्टीरियर वाला। और लेटरल फॉर्निसेस जो होता है ये जो होता है आपके दो होते हैं, लेफ्ट और राइट, ये दोनों साइड पे आपके प्रेजेंट होते हैं सर्विक्स के। ये स्पेस प्रोवाइड कराते हैं आपके सर्विक्स को दोनों साइड पे। ठीक है, तो ये आपके चार फॉर्निसेस होते हैं जो कि गायनेकोलॉजिकल एग्जामिनेशन में ज़रूरी होते हैं। हमने vagina अच्छे से कवर कर लिया, अब हम पढ़ेंगे hymen. तो देखो hymen क्या होता है। hymen एक फोल्ड होता है म्यूकस मेम्ब्रेन का, जो कि कहाँ पे पाया जाता है, vagina की एंट्रेंस पे पाया जाता है। ठीक है, किससे बना होता है, म्यूकस मेम्ब्रेन से बना होता है। नॉर्मल क्या है, फोल्ड्स ही हैं ये, स्किन की, जैसे स्किन की छोटी सी पतली सी फोल्ड है, झिल्ली टाइप मान लो। It usually has a opening that allow for menstrual flow. तो आपका vagina प्रॉपर उसको कवर करके नहीं रखेगा, उसमें एक छोटी सी ओपनिंग होगी जिससे आपका मेंस्ट्रुअल फ्लो हो पाए। मेंस्ट्रुअल फ्लो मतलब पीरियड्स वुमन को रेगुलरली हो पाए। ठीक है, क्योंकि जब ब्लीडिंग होगी उनको पीरियड्स होंगे तब उसमें ओपनिंग के थ्रू वो पास हो जाए। अगर पूरा कवर करके रखेगा तो पेशेंट वुमन को दिक्कत होगी ना, उसमें से ब्लीडिंग कहाँ से पास होगी फिर। तो देखो आपका जो hymen होते हैं वो टोटल आपके छः टाइप के होते हैं मेन। तो types देख लेते हैं हम hymen के। इसमें आपका आता है annular hymen, crescentic hymen, septate hymen, cribriform hymen, imperforate hymen और आपका पेरस इंटैक्ट hymen. ठीक है, तो इनको एक एक करके भी समझ लेते हैं, दिखा देता हूँ आपको क्या क्या चीज़ें होती हैं ये। तो सबसे पहले देखो आप एनुलर hymen, ये वाला जो है ना आपका एनुलर hymen है। ठीक है, अभी vagina का जो वॉल है इसको इस, इसने कवर करके रख रखा है। ठीक, तो मोस्ट कॉमन टाइप होता है आपका एनुलर hymen, जो कि इसमें क्या होता है ना, where hymen forms a ring around the vaginal opening. तो आपकी इधर वेजाइनल ओपनिंग होगी और इधर क्या करता है आपका जो hymen होता है एक छोटी सी रिंग बना लेता है। ठीक है, ताकि इस रिंग से जो रिंग बेसिकली क्या है, एक स्पेस है जिससे आपका मेंस्ट्रुअल फ्लो प्रॉपरली हो पाए। तो आपका मोस्ट कॉमन ये होता है आपका एनुलर hymen. इसके बाद देखो क्रिसेंटिक hymen. क्रिसेंटिक hymen जो होता है वो आपका हाफ मून शेप का hymen होता है। ठीक है, इस तरीके का शेप आपका बना लेता है ये ओपनिंग, ये भी आपकी ओपनिंग ही है। ठीक है, बाकी पूरी जगह क्या है इसमें, बाकी पूरी जगह पे क्या होगा आपका, आपके फोल्ड्स हैं म्यूकस मेम्ब्रेन के। बेसिकली आपकी जो ओपनिंग है ना वो आपकी इस तरीके से सिर्फ आपको देखने को मिल रही है। तो हाफ मून शेप की आपको ओपनिंग देखने को मिल रही है। Usually leaving the lower part of the vaginal opening uncovered. तो इसमें क्या हो रहा है, vagina जो आपका अगर सपोज करो इस तरीके से गोल होगा तो इसका जो लोअर वाला पार्ट है सिर्फ वही अनकवर है। ठीक है, जिससे क्या होती है, ब्लीडिंग होती है। तो इस तरीके की hymen का हो सकता है।
इसके बाद देखो आप क्रीबीफॉर्म hymen. क्रीपीफॉर्म hymen देखो, इसमें आपके काफ़ी सारे होल्स पाए जाते हैं, ठीक है। इस, इसमें क्या है, काफ़ी सारे होल्स हैं। आपकी लेयर तो है इस लेयर में, लेकिन काफ़ी छोटे छोटे आपके होल्स हो रखे हैं, काफ़ी छोटे छोटे छेद हो रखे हैं, giving it a perforated appearance. तो इसमें क्या है, ऐसा लग रहा है परफोरेट हो रखा है ये छोटा छोटा, इसमें काफ़ी सारे होल्स होंगे आपके मेंस्ट्रुअल फ्लो के लिए। देन आप देखो सेप्टेट hymen. सेप्टेट hymen क्या है, आपका म्यूकस का फोल्ड है, लेकिन इस तरीके से फोल्ड हो रखा है कि बीच में इस तरीके से आ रहा है कि आपके दो अलग अलग आपके स्पेसेस बन रहे हैं मेंस्ट्रुअल फ्लो के लिए, ठीक है। तो एक band of tissue runs through the centre of the hymen, ठीक। तो एक बैंड ऑफ टिश्यू जो है म्यूकस मेम्ब्रेन का, वो बिल्कुल सेंटर में से निकल रहा है, ठीक है, जिसमें से आपका, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, आपका जो वेजाइनल की जो ओपनिंग है ना, उसमें दो छोटे छोटे होल्स दिखा रहे हैं। आपको ऐसा लगेगा कि छोटे छोटे दो होल्स हैं, लेकिन वो होल तो एक ही है, वो म्यूकस मेम्ब्रेन इस तरीके से आपकी आ रखी है कि वो उस तरीके से आपके दो होल्स दिखा रही है वो, ठीक। इसके बाद देखो आप इम्परफोरेट hymen. इम्परफोरेट hymen जो होता है ना, एक बहुत रेयर कंडीशन होती है where the hymen completely cover the vaginal opening. तो इसमें आप देखो hymen ने प्रॉपर कवर करके रख रखा है वेजाइनल ओपनिंग को, इसमें आपको कोई भी ओपनिंग नहीं दिखेगी। अब जब ओपनिंग नहीं दिखेगी तो वुमन को हो जाएगी दिक्कत। क्यों? क्योंकि जब भी मेंस्ट्रुएशन होगा, जब भी पीरियड्स आएंगे, ठीक है, तो क्या होगा, वुमेन से ब्लीडिंग होनी चाहिए, लेकिन वो वेस्ट क्या होगा, अंदर अंदर खट्टा होने लग जाएगा, जिससे क्या होगा, वुमेन को दिक्कत हो गई। फिर बाद में उनको पता चलता है कि ब्लीडिंग ना होने की वजह से कि उनको दिक्कत हो रही है, तब पता चलता है कि उनका जो hymen है वो आपका कैसा है, इम्परफोरेट है, ठीक। तो उसके बाद उनको सर्जरी करवानी पड़ती है, जिसकी वजह से वो आपका निकालना पड़ता है, which can block menstrual flow and require medical intervention, ठीक है। तो मेडिकल इंटरवेंशन में हम थोड़ा सा कट लगा के इसमें कर लेते हैं ताकि आपका जो ब्लीडिंग है वो इधर से हो पाए, ठीक। पैरस इंटैक्ट hymen, देखो पैरस इंटैक्ट hymen क्या होता है, hymen that has remnant remaining after being stretched और टॉर्न। तो पैरस इंटैक्ट hymen इस तरीके का hymen होता है जिसके जो रेमनेंट्स होते हैं, मतलब कि अगर वो आपका hymen जो है, सपोज करिए ड्यूरिंग चाइल्ड बर्थ आपका hymen जो था वो टूट गया, वो जो म्यूकस मेम्ब्रेन थी वो निकल गई, ठीक है, तो आपके कुछ रेमनेंट्स रह जाते हैं, कुछ पार्ट्स रह जाते हैं। कब रह जाएंगे, स्ट्रेच होने के बाद भी या फिर टॉर्न के बाद भी या फिर सेक्सुअल एक्टिविटी के बाद भी कई बार क्या होता है आपके कुछ पार्ट्स रह जाते हैं, कुछ रेमनेंट्स रह जाते हैं, ठीक। तो इसमें देखिए आप कुछ स्किन के जो हैं कुछ रेमनेंट्स आपको देख आ, रह जा, रह जाएंगे इस ओपनिंग के पास, तो उसको क्या बोलते हैं, पैरस इंटैक्ट hymen बोलते हैं, ठीक है, मतलब पार्शियली थोड़ा सा टूटा है, थोड़ा सा नहीं टूटा है, ठीक। तो इस तरीके आपके hymen होते हैं छह types. तो स्टूडेंट्स ये था हमारा आज का लेक्चर आपके vagina के बारे में और hymen के बारे में। I hope कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने क्लासमेट्स के साथ वीडियो को शेयर करना। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।